अपने पिछले वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था कि हमारे पास तीन तरह के Errors होते हैं, सिंटैक्स, लॉजिकल, रन टाइम। इन तीन तरह के Errors का हम लोग डेमोन्स्ट्रेशन अब देखने वाले हैं। सिंटैक्स एरर का डेमोन्स्ट्रेशन मैंने आप लोगों को दिखाई दिया था, जहाँ पर मैंने आप लोगों को बताया था कि अगर सेमिकोलन नहीं लगाया और आपकी जो आईडीई है वो भी पकड़ लेती है इस चीज़ को, ये मैंने आप लोगों को बताया था। अगर उसके बावजूद भी आप लोग रन करें, आपकी आईडी संकेत दे रही है कि यार यहाँ पर सेमिकोलन नहीं लगाया, उसके बाद भी आप रन करें तो आप लोगों को यहाँ पर बिल्ड फेलियर मिलेगा, यानी कि आपका जो प्रोग्राम है वो ढंग से बिल्ड नहीं हो पाएगा। ठीक है, तो ये बिल्ड फेलियर है। अब यहाँ पर अगर आप लोग आ, कुछ इस तरह से सेमिकोलन लगा देते हो तो ये फिक्स डेफिनेटली हो जाएगा, लेकिन अगर आप लोग यहाँ पर c is equal to zero लिख देते हो, मान लो सेमिकोलन के साथ, तब भी ये एरर है। यहाँ पर आपको आपकी आईडीई ये बता रही है, कह रही है भाई इंट सी लिख लो, कुछ तो लिखो यहाँ पर। आपने तो यहाँ पर सी को यूज़ कर लिया, इसको डिक्लेयर नहीं करा। तो यहाँ पर अगर आप इस बल्ब पे क्लिक करते हो और उसके बाद आप लोग ये चार ऑप्शंस जो है इन पे क्लिक करते हो, तो आप लोगों को बेसिकली आपकी जो आईडीई है वो कुछ तरकीबें बता रही है इस एरर को रिजॉल्व करने की। इन चार तरीकों में से कोई भी एक तरीका हम लोग अपना सकते हैं। कह रही है यार देखो यहाँ तो एक लोकल वेरिएबल बना लो सी, इस पर आप लोग क्लिक करोगे तो ये इस तरह से बन जाएगा, जो कि एक वैलिड Java program का हिस्सा है। अगर आप लोग वापस से उस बल्ब की तरफ जाओ और यहाँ पर create field C in this class, तो एक uh, आप लोगों के लिए क्लास वेरिएबल बन जाएगा, एक स्टैटिक वेरिएबल uh, जिसको आपने शायद सी करा हो, इसलिए इसने यहाँ पर जो है एक स्टैटिक वेरिएबल बना दिया है। ये आप कर सकते हो, ठीक है। या फिर आप लोग क्या कर सकते हो, आप लोग एक पैरामीटर बना सकते हो सी। अभी कह रहा है कि आप इसको एक पैरामीटर दे दो इस क्लास को, तो आप कुछ इस तरह से कर सकते हो कि मेन मेथड जो है ये एक पैरामीटर ले रहा है, और डेफिनेटली मैं ऐसा नहीं करना चाहूँगा। एक चौथा मेथड ये कह रहा है कि रीनेम कर दो इस रेफरेंस को, शायद आप बी की बात तो नहीं करना चाह रहे हो, गलती से आपने सी लिख दिया। तो ये चार तरह के रेजोल्यूशंस आप लोगों को दे रहा है जो आपकी इंटेलिजे आइडिया है वो। तो हमेशा हमें बल्ब पे क्लिक करना चाहिए और हमसे क्या कहा जा रहा है इसको थोड़ा बहुत हम लोगों को समझना चाहिए, क्योंकि कभी-कभी हम लोगों के फ़ायदे के लिए इंटेलिजे आइडिया हमसे इस तरह की बातें करता है। ठीक है, I hope ये चीज़ आप लोगों को क्लियर होगी। ये थी सिंटैक्स एरर को रिजॉल्व करने की तरकीबें। ठीक है, अब ये 78 वाले प्रोग्राम को मैंने छेड़खानी कर दी। मैं यार 78 वाले प्रोग्राम में ना छेड़खानी नहीं करना चाहूँगा। मैं बेसिकली क्या करूँगा, इसको कंट्रोल जेड कर करके वापस कर दूंगा। और ये हमारा वीडियो नंबर 79 है क्योंकि, और बहुत सारे लोग यार बीच में से वीडियोज़ देख रहे हैं। आ, मैं उन लोगों से कहना चाहूँगा कि आप लोग इस playlist को एक्सेस कर लो। I am happy कि ऑलमोस्ट एक मिलियन लोगों ने जो है इस playlist को एक्सेस किया। आ, डेफिनेटली एक अच्छा मूव है यार, आप डायरेक्टली वीडियोस को देख रहे हो, उससे अच्छा आप लोग playlist को वॉच करो, बुकमार्क करो। और मैं चाहता हूँ कि यार अभी के अभी राइट now सब लोग इस playlist को बुकमार्क ज़रूर कर लो। अगर आप लोग इसको कंप्यूटर में देख रहे हो तो एक नई टैब खोलो, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा आपको इस playlist का, एक नई टैब खोलो और इसको बुकमार्क करके सेव कर ही लो, क्योंकि यार अगर आप इसको बुकमार्क करके सेव करोगे तो सारी चीज़ें एक जगह रहती हैं, फ्यूचर में रिविजन वगैरह करने में बहुत सारी आसानी आप लोगों को होगी। तो ये क्योंकि वीडियो नंबर 79 है, मैं यहाँ पर एक 79 करके एक न्यू जावा क्लास बनाता हूँ। मैं यहाँ पर लिखूँगा C W H underscore seventy nine और उसके बाद मैं यहाँ पर लिखूँगा अंडरस्कोर Errors Demo, ठीक है। यहाँ पर Errors का Demo हम लोग लेने वाले हैं। तो देखो यार सिंटेक्स एरर तो मैंने आप लोगों को बता ही दिया था, ठीक है। और मैंने यहाँ पर बल्ब वाली बात आप लोगों को बतानी थी जो कि मैंने नहीं बताई थी, तो वो भी मैंने आप लोगों को अब बता दी है, ठीक है। अब हम लोग चाहेंगे Logical Errors में एक Logical Error आप लोगों को क्रिएट करके दिखाता हूँ, ठीक है। मान लो क्वेश्चन दिया जाता है write a program to print all prime numbers between one to ten, ठीक है। मान लो ये क्वेश्चन दिया जाता है और कुछ ऐसा लॉजिक आपको अपने प्रोग्राम के बीच में लिखना है जिसमें आप लोगों को प्राइम नंबर्स को प्रिंट करना है एक से दस के बीच। अब आप लोग प्राइम नंबर्स ऐसे भी प्रिंट कर सकते हो, आप कह सकते हो यार दो एक प्राइम नंबर है, तीन एक प्राइम नंबर है, पाँच एक प्राइम नंबर है, आप कुछ इस तरह का काम कर सकते हो, सात एक प्राइम नंबर है, फिर आप कह सकते हो आगे वाले जो प्राइम नंबर्स हैं वो सब लिख सकते हो, ठीक है। तो बेसिकली मैं सारे प्राइम नंबर्स लिस्ट डाउन नहीं करूँगा, मेरे कहने का मतलब था आप मैनुअली इसको लिस्ट डाउन कर सकते हो सारे नंबर्स को, ठीक है। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ Logical Errors Demo, ठीक है। यहाँ पर लिख देता हूँ Logical Errors एरर Demo, ठीक है। कर्सर को यहाँ पर लेकर आता हूँ। तो आप इसको कई तरह से कर सकते हो। मान लो मैं एक फॉर लूप लगाता हूँ, मैं कहूँगा कि यार for int I is equal to say three, या फिर I is equal to one, I is less than let us say ten, और उसके बाद आई प्लस प्लस, ठीक है। मैं बेसिकली एक लॉजिक लिखने की कोशिश कर रहा हूँ जो कि टू आई प्लस वन को प्रिंट करेगा, और मैं यहाँ पर लिखूँगा two multiply by I plus one, ठीक है। अगर मैं वन लिखूँ तो आप लोगों को यहाँ पर मिल जाएगा क्या, वन लिखूँगा तो थ्री मिल जाएगा, टू लिखूँगा अगर यहाँ पर तो फाइव मिल जाएगा, एंड सो ऑन, ठीक है। लेकिन अगर मैं यहाँ पर फाइव डालूंगा तो दस से ज़्यादा चला जाएगा, क्योंकि फाइव मल्टीप्लाई बाय टू जो है वो होता है टेन और टेन और वन होता है इलेवन। तो यहाँ पर आई लेस देन मैं कर दूँगा क्या, फाइव, ठीक है। फाइव से छोटा होना चाहिए हमारा जो आई है, ताकि मुझे एक से लेके दस के बीच में ही नंबर्स मिले। अब मान लो मैं यहाँ पर थोड़ा बहुत कंफ्यूज होता हूँ, मैं कहता हूँ टू तो छूट गया, टू भी एक प्राइम नंबर है, उसके बाद three onwards two n plus one करके मैं लिख रहा हूँ, और मैं यहाँ पर लिख दूंगा चलो यार जो टू है उसको system dot out dot print L N करके प्रिंट कर लेते हैं, और बाकी के जो प्राइम नंबर्स हैं वो मैं इस फॉर्मूले से प्रिंट कर लूँगा। तो जब मैं इसको प्रिंट करने की कोशिश करूँगा तो देखो यहाँ पर अगर मैं शुरू से देखूँ तो बड़ी अच्छी लग रही हैं चीज़ें, टू प्रिंट हो गया। ध्यान से सुनना मेरी बात को, देखो टू प्रिंट हो गया, आई की वैल्यू वन ली थ्री प्रिंट हो गया, उसके बाद आई की वैल्यू टू ली फाइव प्रिंट हो गया, और उसके बाद आई की वैल्यू थ्री ली तो सेवन प्रिंट हो गया, थ्री मल्टीप्लाई बाई टू सिक्स होता है फिर सेवन। और ऐसा देखने में लग रहा है कि यार सारे प्राइम नंबर्स प्रिंट होते चले जाएंगे, बट यहाँ पर एक कैच है, एंड द कैच इज़, मैं आप लोगों को दिखाता हूँ इस प्रोग्राम को रन करके। इस प्रोग्राम को जब मैं रन करूँगा तो आपको देखने को मिलेगा, इनफैक्ट मैंने गलत प्रोग्राम रन कर दिया। जब हम नई फाइल बनाते हैं ना इंटेलिजे आइडिया में, तो राइट क्लिक करके हमें रन करना चाहिए। तो यहाँ पर देखो टू प्रिंट हुआ, येस एक प्राइम नंबर है, उसको मैंने मैनुअली प्रिंट किया था। थ्री मैंने प्रिंट किया, हाँ वो एक प्राइम नंबर है, सही प्रिंट हुआ। फाइव भी सही प्रिंट हुआ, सेवन भी प्राइम है, नाइन प्राइम है। देखो प्राइम नंबर होते क्या हैं, प्राइम नंबर वो नंबर होते हैं जिनको या तो वन डिवाइड करेगा या जिनको वो खुद डिवाइड करेंगे, लेकिन नाइन को तो थ्री भी डिवाइड करता है। तो अगर आप कोई ऐसा नंबर ढूंढ लेते हैं वन और सेल्फ के अलावा, सेल्फ का मतलब नाइन के लिए सेल्फ क्या होगा, नाइन होगा। अब अगर मैं वन और नाइन के अलावा कोई ऐसा नंबर ढूंढ लेता हूँ जो कि नाइन को डिवाइड कर दे तो नाइन प्राइम होगा। लेकिन यहाँ पर तो ऐसा हो नहीं रहा है, यहाँ पर तो थ्री नाइन को डिवाइड कर दे रहा है, तो मैंने थ्री ढूंढ लिया। अगर मैं ढूंढ लेता हूँ वो नंबर तो नाइन प्राइम नहीं होगा, और अगर नहीं ढूंढ पाता तो नाइन प्राइम होगा। I am sorry, मैंने थोड़ा गलत बोला शायद, अ, पहली बार में, तो let me correct it. Nine prime तब होगा, या फिर मैं कहूँगा a number N is prime जब वो या तो वन से डिवाइड हो रहा है या अपने आप से डिवाइड हो रहा है। अगर किसी और से डिवाइड होता है तो वो प्राइम नहीं है, ठीक है, तो वो प्राइम नहीं है। तो यहाँ पर जो नाइन है वो प्राइम नहीं है क्योंकि नाइन थ्री से डिवाइड हो रहा है। क्या सेवन प्राइम है? क्या टू प्राइम है? हाँ, वन और टू से डिवाइड होता है बस। क्या थ्री प्राइम है? हाँ, सिर्फ वन और थ्री से डिवाइड होता है। क्या फाइव प्राइम है? हाँ, सिर्फ वन और फाइव से डिवाइड होता है। क्या सेवन प्राइम है? हाँ, वन और सेवन से डिवाइड होता है। और कोई नंबर नहीं है जो सेवन को डिवाइड करता है, वो तो आप बता दो नीचे कमेंट में लिख के, नहीं होता है वैसे, ठीक है। तो नाइन क्या प्राइम है? वन और नाइन से डिवाइड होता है, लेकिन एक मिनट रुको, थ्री से भी तो डिवाइड होता है। तो ये एक Logical एरर है इस प्रोग्राम में। Logical एरर क्यों? क्योंकि मैंने लिख तो दिया लॉजिक ऑड नंबर्स को प्रिंट करने का, ये समझते हुए कि मैंने प्राइम नंबर्स को प्रिंट करने का लॉजिक लिखा है, तो ये एक Logical एरर है। तो ये Logical एरर का एक Demo हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर तीनों तरह के Errors का मैं Demo यहाँ पर दूंगा आपको। सिंटैक्स एरर का Demo भी दे देता हूँ। मैंने इनफैक्ट वो जो, अ, लाइन थी वो इस पर लिखनी चाहिए थी, ये वाली फाइल में लिखनी चाहिए थी, सिंटैक्स एरर Demo, ठीक है। और मैं यहाँ पर int a is equal to zero लिख देता हूँ विदाउट एनी सेमी कॉलन, तो ये एक सिंटैक्स एरर है, कमेंट आउट कर दूंगा क्योंकि यार ये नीचे की लाइंस को भी चलने नहीं देगा, तो इसलिए मैंने यहाँ पर लिख दिया। अगर मैं सिर्फ b is equal to eight लिख देता हूँ सेमी कॉलन के साथ, तब भी एक सिंटैक्स एरर है क्योंकि b को मैंने डिक्लेयर नहीं किया, ठीक है। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ एरर नो सेमी कॉलन, कुछ इस तरह से लिखूंगा इसको। और नीचे एरर क्या है, नीचे एरर है बी नॉट डिक्लेयर्ड, ठीक है। तो ये दो Errors थे जो कि सिंटैक्स एरर थे, ये जो है ये एक Logical एरर है, ठीक है, जो कि मैंने अभी अभी प्रोड्यूस किया आप लोगों के लिए। अब मैं यहाँ पर आप लोगों को Runtime एरर दिखाता हूँ और मज़ा आ जाएगा देखकर Runtime एरर को। अब ये Runtime एरर क्या है? अच्छा, Runtime एरर बताने से भी पहले एक बात और रह गई थी यहाँ पर Logical Errors में, वो ये थी कि जिस तरह से हमको यहाँ पर बल्ब मिल रहा था, हमें बल्ब पे क्लिक करके इस एरर को ठीक करने का मौका मिल रहा था, यानी कि अगर मैं इसको अभी अनकमेंट करूँ और आप लोगों को दिखाऊँ तो यहाँ पर एक बल्ब आ जाएगा और वो कहेगा कि यार इनमें से कोई एक चीज़ कर लो ताकि आपका जो एरर है वो ठीक हो जाए, और आपको सेमी कॉलन लगाने का भी ये मौका देगा और काफ़ी चीज़ें हैं जो कि आप लोगों को करने देगा, ठीक है। तो आप लोग कर सकते हो, इसको ठीक कर सकते हो, आपकी आईडी अनुमान लगा सकती है इस बात का कि आप क्या करना चाह रहे हो। लेकिन Logical एरर में क्या होता है कि आपकी आईडी इस बात का अनुमान नहीं लगा पाती है कि आप लोग क्या करना चाहते हो, क्योंकि यार जो लॉजिक है, अगर आपने एक प्रोग्राम लिखा ऑड नंबर्स को प्रिंट करने का, तो आपकी आईडी को कैसे पता चलेगा यार कि आप प्राइम नंबर्स प्रिंट करना चाहते थे। अब ऐसा तो है नहीं कि वो नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग लगा के आपके कमेंट्स को पढ़ना शुरू कर दे, वो तो एक डिज़ास्टर हो जाएगा, क्योंकि अगर किसी ने कुछ गलत कमेंट लिख दिया तो उसका कोड जो है ऑटोमेटिकली ठीक होने लग जाएगा। तो कुल मिला के बात यह है कि ऐसा नहीं हो सकता, जो आपका प्रोग्राम है वो Logical Errors को आईडीई के थ्रू ढूंढ कर ठीक नहीं करवा सकता, आईडीई इसमें कोई मदद नहीं कर सकती। तो इंटेलिजे आइडिया यहाँ पर हाथ जोड़ता है, कहता है कि भाई देखो Logical Errors देख के लिखो, अगर तुमने ऑड नंबर्स की जगह इवन नंबर्स का प्रोग्राम बना दिया तो मुझे कैसे पता चलेगा कि यार तुम इवन नंबर्स का प्रोग्राम नहीं चाहते थे, ऑड नंबर्स का चाहते थे। तो ये सारी चीज़ जो है प्रोग्रामर को परेशान करती हैं। आपको यहाँ पर अपनी वेबसाइट पर बग्स देखने को मिलेंगे, अजीब अजीब हरकतें होती हुई देखने को मिलेंगी। अगर आपने एक कोडिंग के थ्रू वेबसाइट बनाई है या अगर आपने एंड्रॉयड ऐप बनाई है जावा के थ्रू, तो आपकी ऐप में जो है क्रैशेस देखने को मिलेंगे, उल्टी सीधी आप लोगों को लॉजिक में छेड़छाड़ देखने को मिलेगी। मे बी आप किसी और यूज़र के करस्पॉन्डिंग एक मैसेज को डिस्प्ले करना चाहते हैं, मान लो मैसेज भेजा पल्लवी ने आपको और आप, आपको दिख रहा है अंजलि, मान लो पल्लवी ने कहा कि घर पे आ जाओ और उल्टा आप चले गए अंजलि के घर पे, तो यार ये सारे काम जो है नहीं होने चाहिए, ठीक है। सो अब हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, Runtime एरर जो है उसको देखेंगे। Runtime एरर क्या है? Runtime एरर है एक्सेप्शन भी कहते हैं Runtime एरर को, जैसे कि मैंने आप लोग को ऑलरेडी बताया। Runtime एरर को एक्सेप्शन क्यों कहते हैं? क्योंकि ये आपका जो प्रोग्राम है वो टेस्ट तो किया गया था, होपफुली टेस्ट तो किया गया था, बट आपने एक ऐसा इनपुट इसको पकड़ा दिया, मेरी बात को दोबारा सुनना, आपने एक ऐसा इनपुट इसको पकड़ा दिया प्रोग्राम को जो कि ये हैंडल नहीं कर पाया। यानी कि आपका इनपुट एक्सेप्शनल था, आपके इनपुट में कुछ ऐसा था जो कि एक एक्सेप्शन थी, एक ऐसा इनपुट आपने दिया जो कि आपका प्रोग्राम झेल ना सका। क्या दिया आपने इनपुट ऐसा जो कि आपका प्रोग्राम झेल ना सका, कंफ्यूज हो गया आपके प्रोग्राम ने कहा यार अब करूं तो करूं क्या, और उसके पास कोई चारा नहीं बचा और वो फेल हो गया। सुनने में अजीब सा लगता है, बट देखते हैं इसका डेमोन्स्ट्रेशन, ठीक है। Runtime एरर के लिए यहाँ पर जल्दी से मैं बनाऊंगा इंट के, और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पर लिखूँगा scanner S C is equal to new scanner, और मुझे इसको Java डॉट यूटिल से जो है इंपोर्ट करना है। अब यहाँ पर देखो मुझे बताया जा रहा है कि भाई इंपोर्ट कर लो Java dot util dot scanner, तो मैं यहाँ पर ऑटोमेटिकली जो है इसको इंपोर्ट करवा लूँगा। मैंने ऑल्ट एंटर दबाया और ये इंपोर्ट हो गई, ठीक है। और मैं यहाँ पर लिखूँगा जैसे कि मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बनाया system dot system dot in, ठीक है, यानी कि आप चाहते हो कीबोर्ड से इनपुट देना, ठीक है। अब मैं यहाँ पर लिखूँगा S C dot next int K is equal to S C dot next int. अब यहाँ पर मैं क्या लिखूँगा, मैं यहाँ पर लिखूँगा साउट, और मैं यहाँ पर लिखूँगा इंटीजर पार्ट ऑफ, मैं लिखूँगा ten divided by K is, या फिर thousand divided by K is, और उसके बाद मैं यहाँ पर क्या लिखूँगा, मैं यहाँ पर लिख दूँगा थाउजेंड डिवाइडेड बाई के, ठीक है, कुछ इस तरह से। और मैं इसको थाउजेंड डिवाइडेड बाई के लिखूँगा। अब यहाँ पर आप लोग इस प्रोग्राम को जब रन करते हो ना तो कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। आप यहाँ पर सिक्स देखोगे तो integer part of thousand divided by K is one sixty six आएगा। आप यहाँ पर नौ लिखोगे तो आपको थाउजेंड डिवाइडेड बाई नौ का यानी कि वन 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 आ जाएगा लिखकर। तो आप लोग भी सोचोगे कि यार ये तो बड़ा सही है, ये तो अच्छा प्रोग्राम चल रहा है। क्या आपने कभी सोचा है कि ये प्रोग्राम आप लोगों को एरर भी थ्रो करके दे सकता है? फोर दबाया तो भी यार ढाई सौ आ गया, सब कुछ तो हो रहा है। दो दबाऊंगा तो पाँच सौ आ जाएगा, हज़ार डिवाइडेड बाई दो पाँच सौ होता है। तो यार सारे आउटपुट्स तो ये सही सही दे रहा है, तो दिक्कत क्या है? क्या ये प्रोग्राम कभी एरर थ्रो कर सकता है? क्या इस प्रोग्राम का डेवलपर ने कभी सोचा होगा कि यार यहाँ पे एरर भी आ जाएगा? लेकिन हाँ, यूज़र जो होता है ना वो कुछ भी इनपुट दे देता है। और यूज़र अगर आपकी ऐप चला रहा है तो यूज़र तो ये बोलेगा कि यार आपकी ऐप क्रैश हो रही है, वो ये नहीं बोलेगा, आप ये नहीं बोल सकते, मार्क ज़करबर्ग आपको फ़ोन करके ये नहीं बोलेगा फेसबुक के जो सर्च बार है उसमें स्टार मत लगाना, और क्योंकि सारे यूज़र्स की डिटेल आ जाएगी, तब आप स्टार ही लगाओगे अगर वो बोल भी देगा तो। समझ रहे हो ना आप बात को? अगर मैंने एक ऐप बनाई, मान लो मैंने मार्क ज़करबर्ग के लिए एक ऐप बनाई, या फिर मार्क ज़करबर्ग ने आपको एक ऐप बनवा कर दी फेसबुक डॉट कॉम की ऐप फेसबुक, तो आप लोग उस पर वही काम करोगे जो वो करने को मना करेगा। अगर वो बोलेगा कि यार ऐप में थोड़ी दिक्कत आ रही है, ऐसे मत करना, आप करके देखोगे उसको, आपको कह रहे फेसबुक की ऐप जो है वो ऐसे एरर थ्रो करती है, चलो करके देखते हैं। तो मार्क ज़करबर्ग के हक़ में अच्छा क्या होगा? वो ये अच्छा होगा कि इस तरह की एक्सेप्शंस को वो हैंडल करे। इसी प्रोग्राम का एग्जांपल आप लोगों को दिखाता हूँ। मैं इस प्रोग्राम को जैसे ही रन करके ज़ीरो यहाँ पर लिखूँगा और ज़ीरो लिखकर एंटर मारूंगा, ये देखो यहाँ पर ये थाउजेंड को ज़ीरो से डिवाइड नहीं कर पाया। ये Java में एक अर्थमेटिक एक्सेप्शन होती है और यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हो थाउजेंड डिवाइडेड बाय ज़ीरो Java में डिफाइंड नहीं था, इसीलिए यहाँ पर क्या हुआ, एक एक्सेप्शन थ्रो हो गई। क्या मैं कुछ ऐसा कर सकता हूँ कि यूज़र को एक्सेप्शन ना दिखे? हाँ बिल्कुल कर सकता हूँ, और यही हम आने वाली वीडियोस पर देखने वाले हैं। आई होप कि आप तीन तरह के Errors का Demo अच्छे से समझ गए।
एक और बात जो बोलना चाहूँगा यहाँ पर वो ये है, क्या यही वो Errors हैं जो कि एग्जिस्ट करते हैं एक java program में? क्या सिर्फ यही एक अर्थमेटिक एक्सेप्शन ही एक रन टाइम एरर है जो कि एग्जिस्ट करता है? जवाब है ना, बहुत तरह की एक्सेप्शंस होती हैं जो कि हम डिस्कस करेंगे बहुत जल्दी आने वाले वीडियोस में। तो रन टाइम एरर सिर्फ एक ही तरह का नहीं होता, ऐसा नहीं है कि सिर्फ आप डिवाइड बाय ज़ीरो कर दो और रन टाइम एरर आपको देखने को मिल जाए, ऐसा नहीं है। सिर्फ आप लोगों को इसी तरह का रन टाइम एरर नहीं मिलेगा, आप लोगों को बहुत तरह के रन टाइम Errors Java में देखने को मिलते रहेंगे। जितनी कोडिंग आप लोग करोगे उतने रन टाइम Errors आप लोगों को देखने को मिलेंगे। So this is about errors in Java. Logical error तो आप लोग ढूंढना सबसे मुश्किल होता है Logical एरर मेरे ओपिनियन में, क्योंकि यार पता ही नहीं होता किसी को कि एक एरर भी है, ठीक है। Syntax error, run time error तो यार टेस्टिंग के थ्रू आप लोग निकाल ही लोगे, पर Logical एरर को आप लोग जब तक लॉजिक चेक करके नहीं देखोगे, सारे इनपुट्स के लिए ढंग से काम कर रहा है नहीं ये चेक करके नहीं देखोगे, तब तक आप लोग को पता नहीं चलेगा। एग्जिस्टिंग सिस्टम्स में भी इस तरह के Errors आ जाते हैं और काफ़ी जो है घातक साबित होते हैं बड़ी बड़ी एप्लीकेशन ओनर्स के लिए। सो, हम लोग बात करेंगे इस तरह की एक्सेप्शंस को हैंडल करने के बारे में आने वाले वीडियो में। ट्राई ब्लॉक क्या होता है, कैच क्या होता है, सब कुछ हम लोग देखेंगे। आप लोग इस playlist को ज़रूर एक्सेस करना। इस वीडियो के बाद मैं चाहता हूँ सब लोग इस playlist को एक्सेस करें और बुकमार्क करके सेव कर लें, ताकि आपके सामने यार ये Java का कोर्स आ जाए, कभी भी आप रिवाइज़ वगैरह करना चाहते हैं तो आप लोग को आसानी हो। और उसी के साथ साथ एक और बात बोलना चाहूँगा यार कि एक फ़ोल्डर बना के रखो, अपना पर्सनल फोल्डर बना के रखो जिसमें कि आप सारे नोट्स को डाउनलोड करो। मैंने सारे नोट्स डाल दिए हैं यहाँ पर, आप लोग जाओ एक्सेस करो। और मैंने चीट शीट भी, एक अल्टीमेट Java चीट शीट भी दी थी शुरू में, अगर आपको याद हो, वो भी मैंने सारे वीडियोस में डाल दी है, इनकेस आप भूल गए, क्योंकि आने वाले वीडियोस में जब मैं वो टॉपिक कवर कर रहा हूँ तो इस चीट शीट को आपको ज़रूर खोलना चाहिए। और बहुत सारे लोग जो है भूल ही गए होंगे कि चीट शीट भी मैंने दी थी। तो मैंने सारे कोड्स, सारे नोट्स यहाँ पर डाल दिए हैं, आप लोग ज़रूर एक्सेस करना। आने वाले वीडियो के कोड और नोट्स भी सारे डल जाएंगे, सो आप लोग ज़रूर उनको एक्सेस करना। बट इस playlist को ज़रूर बुकमार्क करना। इस वीडियो के जस्ट बाद आप लोग जाके इस playlist को बुकमार्क करके सेव करो। और मैं चलता हूँ, अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.